तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 5th Semester के sociology के फर्स्ट पेपर के most important question and answer के बारे में। आपकी जानकारी के लिए बता दें, 5th Semester में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, ठीक है, और इसी तरह sociology के भी दो पेपर होंगे। तो आज की इस वीडियो में sociology के फर्स्ट पेपर यानी कि प्रथम प्रश्न पत्र से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके हम आपको उत्तर बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है कि समाजशास्त्र का उद्भव एवं विकास बताइए। भाई समाजशास्त्र पढ़ने जा रहे हैं तो समाजशास्त्र की शुरुआत और इसका दिन प्रतिदिन विकास कैसे हुआ, इसके बारे में समझना ज़रूरी है और जानना भी ज़रूरी है। क्वेश्चन भी आता है परीक्षा में, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर लिखते हैं। ये सब क्वेश्चन मैंने अपने खुद से अपने हिसाब से तैयार किए, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कॉमन होते हैं, जो हमेशा रिपीट होते हैं, तो वही मैंने क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं ताकि आपको हेल्प मिल सके आपके एग्जाम में, ठीक है। तो समाज का उद्भव एवं विकास के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि समाजशास्त्र का तीव्र गति से विकास अमेरिका में हुआ, यानी कि जो समाजशास्त्र है इसका जो विकास है सबसे तेज यानी बहुत फास्ट वो अमेरिका देश में हुआ है। अमेरिका का समाजशास्त्र आरंभ से ही अत्यंत समृद्ध रहा, मतलब कि परफेक्ट रहा है, ठीक है। जैसे कि इंसान एक होता नहीं कि स्वस्थ इंसान रह सकता रहता है और एक बीमार इंसान रहता है, ठीक है, कभी कभी उसको बीमारी हो जाती है, तो मतलब कुल मिला के बीमारी हो जाती है तो भैया समस्या आ जाती है। तो उसी तरह जो समाजशास्त्र रहा है ये कभी बीमार नहीं पड़ा, मतलब कि बीमार का मतलब ये हो गया कि कभी इसको इस तरह की समस्या नहीं आई है इसमें कि लोग इसको कम पढ़ें या फिर लोग इसके बारे में कम पढ़ना पसंद करें या फिर सब्जेक्ट को लेना बंद कर दें, ऐसा कुछ नहीं हुआ, मतलब कंटिन्यू बढ़ता ही रहा, समृद्ध रहा, परफेक्ट, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट यहाँ पर लिखेंगे कि क्रांतिकारी समाजशास्त्र, क्रांतिकारी समाजशास्त्र तथा नए समाजशास्त्र की उद्भव भी अमेरिका में ही हुआ है। मतलब कि क्रांतिकारी समाजशास्त्र और समाजशास्त्र की जो नए समाजशास्त्र का जो शुरुआत है उद्भव वो अमेरिका देश में हुआ है। सर्वप्रथम एक विषय के रूप में समाजशास्त्र का अध्ययन, यानी कि सबसे पहले एक विषय के रूप में, सब्जेक्ट के रूप में, जैसे आज आप लोग पढ़ रहे हैं इसके रूप में सबसे पहले, ठीक है, एक प्रमुख यूनिवर्सिटी जिसका नाम है येल विश्वविद्यालय अमेरिका में, जो कि ठीक है, इसी में 1876 में इसका आरंभ हुआ है अमेरिका देश में। इस बात को भी ध्यान रखेंगे, भारत की बात नहीं हो रही, अमेरिका की हो रही है, ठीक है। तो इस तरह लिखेंगे समाजशास्त्र के उद्भव और विकास के बारे में। रामबाण क्वेश्चन है, फंसेगा उम्मीद पूरी है। उसके बाद अगला क्वेश्चन इसी में है कि समाजशास्त्र में विकास क्या है। समाजशास्त्र जो शब्द है इसमें विकास का क्या मतलब है। विकास का मतलब होता है किसी चीज़ में उन्नत होना या फिर किसी चीज़ में इंक्रीमेंट होना, बढ़ना, लोग जान सकें, उसका विकास हो रहा, बढ़ रहा है, ठीक है। तो विकास का समाजशास्त्र एक ऐसा अध्ययन विषय है, मतलब कि एक समाजशास्त्र एक ऐसा अध्ययन मतलब सीखने का सब्जेक्ट है, विषय है, जो समाज और अर्थव्यवस्था के पारस्परिक संबंधों के अवबोध का प्रयास करता है। समाज में रहने वाले लोगों को प्लस अर्थव्यवस्था कैसी होनी चाहिए, कैसे नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का ये इसके माध्यम से अध्ययन किया जा सकता है, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि एक ऐसा अध्ययन यानी कि जानने का, सीखने का विषय है जिसके अंतर्गत समाज और अर्थव्यवस्था के पारस्परिक जो रिलेशन है, जो संबंध है, उनका अवबोध का जो है करने का ट्राई करता है, प्रयास करता है। इसमें या खोजने का प्रयास किया जाता है या सोच सर्च करने का प्रयास किया जाता है कि किस प्रकार हमारी जो सांस्कृतिक है, कल्चर है, संरचनात्मक यानी कि जो हमारा स्ट्रक्चर है, ठीक है, विकास का एवं आर्थिक विकास एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ठीक है। सांस्कृतिक संरचनात्मक, ठीक है, संरचनात्मक विकास और आर्थिक विकास एक दूसरे को इम्पैक्ट डालते हैं, प्रभाव करते, प्रभावित करते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे समाज में विकास क्या है। हालांकि ये क्वेश्चन हमेशा रिपीट नहीं होता है, लेकिन मैंने सोचा कि आपको बताना ज़रूरी है। अब क्वेश्चन आया है कि भारत में समाजशास्त्र का उद्भव कैसे हुआ। अभी तक आपने जाना कि सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर था समाजशास्त्र का उद्भव और विकास, लेकिन अब यहाँ पर भारत लग गया। वहाँ पर अमेरिका के बारे में जाना था, अब यहाँ भारत के बारे में जानिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर लगा है कि भारत। तो उत्तर लिखेंगे सन 1917 में कलकत्ता यूनिवर्सिटी में, यानी कलकत्ता विश्वविद्यालय में प्रोफेसर ब्रजेंद्र नाथ सील के प्रयत्न यानी कि ट्राई करने से, कोशिश करने से अर्थव्यवस्था के साथ समाजशास्त्र का अध्ययन कार्य चालू किया गया। अर्थशास्त्र पुराना है समाजशास्त्र की तुलना में, तो अर्थशास्त्र तो पढ़ाया जाता था, लेकिन उसके साथ साथ समाजशास्त्र का भी अध्ययन लोगों को, जो स्टूडेंट थे उनको पढ़ाने का प्रयत्न या फिर कह सकते हैं कि अध्ययन जो है वो कार्य चालू किया गया, ठीक है। सन 1921 में लखनऊ विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र विभाग के अंतर्गत समाजशास्त्र को मान्यता दे दी गई, ठीक है। यानी कि अर्थशास्त्र पढ़ाया जाता था, उसी डिपार्टमेंट में ही समाजशास्त्र को लोगों को पढ़ाने के लिए यानी कि उसमें मान्यता दे दी गई ताकि लोग उसको पढ़ सकें और स्टूडेंट को जो टीचर हैं वो पढ़ा सके, ठीक है, मतलब कि टीचर पढ़ा सके स्टूडेंट को, ठीक है। परंतु इस विषय का अध्ययन अर्थ विषय के अंतर्गत किया जाने लगा, यानी कि अर्थशास्त्र के साथ साथ इसको भी पढ़ाया जाने लगा छात्रों को, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे भारत में समाजशास्त्र का उद्भव और उसका विकास धीरे धीरे कैसे हुआ उसके बारे में परिचय, ठीक है। इतना भी लिख देंगे, अगर अति लघुत्तरे में आता तब आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, लघुत्तरे में आएगा तो थोड़ा और आपको बना के लिखना पड़ेगा, बस मिल जाएंगे पूरे नंबर, ठीक है। अब अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया समाजशास्त्र कितने शब्दों से मिलकर बना है, तो जानते हैं समाज और शास्त्र। तो सिंपल सी बात है, समाज और शास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है, एक समाज हो गया, एक शास्त्र हो गया। तो समाजशास्त्र की जो उत्पत्ति है दो शब्दों से मिलकर बनी है, जिसमें पहला शब्द जो है वो सोशियस है, जो कि लैटिन भाषा का है, एक लैंग्वेज है लैटिन, उस भाषा का है।
और दूसरा शब्द लोगस है, जो कि ग्रीक भाषा से लिया गया है। इन्हीं दो शब्दों को ज्वाइंट करके सोशोलॉजी, जिसको हिंदी में समाजशास्त्र बोलते हैं, बनाया गया है। इस प्रकार समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ समाज का शास्त्र या समाज का विज्ञान है। यानी कि शाब्दिक अर्थ की बात करें तो समाज का शास्त्र कह सकते हैं या समाज का विज्ञान कह सकते हैं। शास्त्र को हम विज्ञान भी कहते हैं और शास्त्र को शास्त्र भी कहते हैं, समाज शास्त्र भी बोल सकते हैं और समाज, सामाजिक विज्ञान भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे समाजशास्त्र कितने शब्दों से मिलकर बना है और कहाँ कहाँ से वो शब्द लिए गए हैं जिनसे बना है उसका अर्थ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर बताइए। बहुत रामबाण क्वेश्चन है, इसमें कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ। समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर बताइए, तो यहाँ पर हो गया। अब दूसरा आपको देखने को मिल सकता है समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में अंतर और संबंध बताइए। तीन नंबर पे समाजशास्त्र और राजनीतिक शास्त्र में संबंध बताइए। और अगला हो सकता है कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र में अंतर बताइए। समाजशास्त्र और प्राचीन इतिहास में यहाँ पर है ही राजनीति शास्त्र हो जाएगा, ठीक है, अर्थशास्त्र हो जाएगा, मानव शास्त्र हो जाएगा, ठीक है। तो इन सब में संबंध या फिर अंतर पूछा जा सकता है, ठीक है, और आता भी है, एक दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन फंसते हैं पक्का, ठीक है। तो जैसे एक क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर बताइए, जान लेते हैं। उत्तर लिखेंगे, नंबर एक अंतर लिखेंगे कि समाजशास्त्र का क्षेत्र जो है वो विस्तृत होता है जबकि इतिहास का क्षेत्र सीमित होता है। जो समाज है और इस, वो बहुत बड़ा क्षेत्र होता है, ठीक है, और इतिहास जो होता है वो एक सीमित होता है कि हाँ इतना ही पुराना इतिहास था, ठीक है, उसी के बारे में बताया जाता है। लेकिन जो समाज है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। समाज एक समान विज्ञान है क्योंकि इसका संबंध समाज से है, जबकि इतिहास एक विशेष विज्ञान है क्योंकि इसका संबंध केवल ऐतिहासिक घटनाओं से ही है, ठीक है। मतलब कि ये जो है समाजशास्त्र एक समान विज्ञान है क्योंकि इसका संबंध जो समाज के बारे में जानना, सीखना, उसको कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, उसमें कैसे इंक्रीमेंट किया जा सकता है, ये सब चीज़ें जानकारी मिलती हैं। इस सब चीज़ों के बारे में इसमें पढ़ाया जाता है स्टूडेंट को। और इतिहास जो है एक विशेष विज्ञान है, कुछ अलग है क्योंकि इसमें, क्योंकि इसका संबंध केवल ऐतिहासिक घटनाओं पे, यानी कि जो पुरानी समय में बीत चुकी हैं घटनाएँ, उन्हीं के बारे में इसमें बताया जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका इतिहास। उसके बाद अगला अंतर है कि समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करता है, यानी कि जो विद्वान विद्वान लोग हैं उनके हिसाब से हर चीज़ डिसाइड की जाती है। और जबकि इतिहास है ऐतिहासिक विधियों का प्रयोग करता है, यानी कि पुराने समय में जो रीति रिवाज चली आई, ठीक है, उन्हीं पैटर्न को अपनाया जाता है। तो इस प्रकार ये अंतर हो गया। तीसरा अगला है कि समाज शास्त्र प्राचीन घटनाओं से अधिक संबंधित नहीं है, मतलब कि समाजशास्त्र जो पुरानी घटनाएँ हो चुकी हैं उनके बारे में इसमें जानकारी नहीं मिलती, ना उसका एनालिसिस किया जाता है। और जबकि प्राचीन इतिहास में, ठीक है, इतिहास प्राचीन घटनाओं का अध्ययन करता है, यानी कि पुरानी जो घटनाएँ बीत चुकी हैं, समझ मतलब कि जो भी घटित हुई हुई उन चीज़ों के बारे में जानकारी लेना, समझना, अध्ययन करना, ये आता है इतिहास के अंतर्गत। इसी तरह चार से पाँच डिफरेंस लिख देंगे, अगर क्वेश्चन आता तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है।
उसके बाद मैंने आपको बताया था कि समाजशास्त्र और राजनीति मतलब समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर या फिर संबंध। और दूसरा क्वेश्चन समाजशास्त्र और राजनीति शास्त्र में अंतर, ठीक है। तो इन दोनों विज्ञानों के बीच पाए जाने वाले कुछ प्रमुख अंतर निम्नवत हैं। तो चलिए एक दो जान लेते हैं। पहला कि समाजशास्त्र संपूर्ण समाज का सामान्य अध्ययन है। राजनीति शास्त्र समाज के केवल राजनीतिक पक्ष अर्थात राज्य की उत्पत्ति, व्यवसाय यानी बिजनेस तथा विकास से संबंधित है। इस प्रकार यह एक सीमित और विशिष्ट प्रकृति का विज्ञान है, ठीक है। और अगला अंतर है कि समाजशास्त्र सभी प्रकार के संबंधों का अध्ययन करता है, जितने भी रिलेशन होते हैं उसमें ये जानकारी लेता, समझता है, उस चीज़ के बारे में बताता है समाजशास्त्र, चाहे वो संगठित हो अथवा विघटित, ठीक है, विघटित हो। राजनीति शास्त्र के बारे में जानते हैं तो राजनीति समा, राजनीति शास्त्र समाज की केवल उन संगठित दशाओं का ही अध्ययन करता है जिन पर राजनीतिक जीवन की स्पष्ट छाप हो, यानी कि जहाँ तक राजनीतिक क्षेत्र है, जहाँ तक लोग राजनीति से जुड़े हैं, बस वहीं तक इसका वर्णन किया जाता है, इसके बारे में अध्ययन किया जाता है, ठीक है, राजनीति शास्त्र का। तो इसी तरह सारे अंतर आप लिख देंगे। यहाँ पर तीन अंतर प्रस्तुत हैं और आप लिख देंगे, अगर प्रश्न आता तो पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है कि समाज सुधार आंदोलन कब हुआ, यानी कि समाज को सुधारने के लिए कुछ आंदोलन किए गए हैं, जिसमें से आपको बताना है कि सबसे पहले समाज सुधार जो आंदोलन है कब इसकी शुरुआत हुई थी। तो उत्तर लिखेंगे, समाज सुधार आंदोलन की शुरुआत कादियान के मिर्जा गुलाम अहमद ने अठारह सौ नवासी में ईसाई मिशनरियों और आर्य समाज के विवादों के खिलाफ लड़ने के लिए की थी, समाज सुधार आंदोलन किया था, ठीक है। तो ये रहा वन लाइनर इसका आंसर, बाकी और भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि भारत में कितने सामाजिक सुधार आंदोलन किए गए थे। तो सुन लीजिए, सुधार आंदोलन को मोटे तौर पे दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो पहला तो हो गया यहाँ पर सुधारवादी आंदोलन, ठीक है, जिसके अंतर्गत ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन आता है। और दूसरा हो गया आर्य समाज, ठीक है, आर्य समाज और देवबंद, देवबंद आंदोलन। और इसमें आ गया पुनरुत्थानवादी आंदोलन, ठीक है। तो इस प्रकार लिख देंगे इसका आंसर, हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है। और अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार रिपीटेड है, सामाजिक सुधार आंदोलन, यानी कि समाज को सुधारने के लिए भी कुछ आंदोलन किए गए हैं, तो उनके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। सामाजिक सुधार आंदोलन जो किए गए हैं उनके कारण बताइए किस वजह से किए गए हैं। भाई समाज में कुछ कुरीति आ जाती है, कुछ गड़बड़ी चलने लगती है, कुछ ऐसी पॉलिसी, कुछ नीति, कुछ रीति रिवाज आ जाती हैं, ठीक है, कुछ ऐसा सिस्टम बन जाता है जिससे जन धन सबकी हानि होती है, चाहे इंसान हो, चाहे धन हो, चाहे आपकी कुछ भी हो, सब में हानि होने लगती है, समाज को हानि होने लगती है, समाज में बहुत सारी गलत फहमियाँ फिर गलत चीज़ें प्रवेश कर जाती हैं। तब बहुत सारे आंदोलन किए गए हैं, तो जिसमें से जानते हैं कि सामाजिक समाज को सुधारने के लिए आंदोलन जो जो किए गए उनके कारण क्या थे, किस वजह से किए गए। पहला था जन्म के समय कन्या शिशुओं की हत्या प्रथा प्रचलित थी, मतलब कि अगर किसी के घर में लड़की पैदा होती है तो उसकी हत्या कर दी जाए, ये प्रथा प्रचलित थी। दूसरी थी समाज में बाल विवाह की प्रथा थी, यानी कि बच्चे जब दस बारह साल चौदह साल के होते थे तभी उनका विवाह कर दिया जाता था, ठीक है, ये मुख्य समस्या थी। अगला थी बहु विवाह की प्रथा देश के कई हिस्सों में प्रचलित थी, मतलब बहुत सारे विवाह कर लेते थे, ये भी समस्या थी। अगला कि विधवा पुनर्विवाह की अनुमति नहीं थी और सती प्रथा बड़े पैमाने पर प्रचलित थी। तो ये कुछ प्रमुख कारण हैं, ठीक है, जिनकी वजह से सामाजिक सुधार आंदोलन किए गए हैं, ठीक है। अगला है कि फ्रांसीसी क्रांति क्या थी और इसके क्या कारण थे। ये बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत बड़ा क्वेश्चन भी है और बहुत बड़ा इसका आंसर भी लिखना है आप लोगों को, ठीक है। बेसिक मैं आपको बता दे रहा हूँ, बाकी आप डिटेल में कहाँ पर मिलेगा इसका आंसर वो मैं आपको भी बता दूँगा, ठीक है। फ्रांसीसी क्रांति के बारे में जानते हैं, लिखेंगे कि फ्रांस की क्रांति एक महत्वपूर्ण कारण सामाजिक असमानता थी। इस क्रांति का जो मुख्य रीजन था वो समाज में रहने वाले लोगों में असमानता थी, इस वजह से ये क्रांति की गई थी। मेडलिन के अनुसार, जो कि एक प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान है, इन्होंने कहा है सत्रह सौ नवासी ईस्वी की क्रांति का विद्रोह तानाशाही से अधिक समानता के प्रति थी। फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस में समाज में अत्यधिक असमानता, लोगों में समानता नहीं थी, अलग-अलग मतभेद थे, अलग-अलग लोगों के विचार थे, ठीक है, और असमानता व्याप्त हो गई थी, मतलब कि नस नस में बस गई थी। समाज दो वर्गों में विभाजित किया गया था, विशेष, ठीक है, विशेषाधिकार वाले वर्ग में कुलीन लोग और पादरी थे, ठीक है। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि समय समय पर समाज के अलग-अलग वर्ग किए गए हैं, अलग-अलग इसको विभाजित किया गया है। तो फ्रांस के समय में दो भागों में विभाजित किया गया था, ठीक है। वैसे अगर वर्ग देखे जाएँ तो समाज को चार वर्गों में विभाजित किया गया, जो कि मैं आपको बता ही भी चुका हूँ, तो आप इतना इग्नोर कर दीजिएगा वरना कंफ्यूज रहेंगे, ठीक है। इतना लिख दीजिएगा बस, बाकी आगे बना के लिख सकते हैं, ठीक है। हम आपको मेन हिंट दे रहे हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे रहे हैं जिनके आने की समझ मतलब कि संभावना ज़्यादा है। बाकी एक एक जो आंसर है वो दो दो तीन तीन पेज में है, तो वो दो दो तीन तीन पेज आपको एक्सप्लेन करने में कराने मतलब कि हम एक्सप्लेन करें और आप वीडियो पूरा देखेंगे नहीं वैसे भी, इसलिए मेन मेन टॉपिक बता दे रहा हूँ ताकि आप इसके आगे बना के लिख सकें और महत्वपूर्ण प्रश्न बता दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके कि कौन से क्वेश्चन आएँगे। अगला क्वेश्चन कि फ्रांसीसी क्रांति कब शुरू हुई और कब ख़त्म हुई, तो ये हुई थी पाँच मई सत्रह सौ नवासी को शुरुआत हुई थी और नौ नवंबर सत्रह सौ निन्यानवे को ये समाप्त हुई थी, यानी ख़त्म हुई थी, ठीक है। अगला है औद्योगिक क्रांति, भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। तो उत्तर लिखेंगे कि ग्रेट ब्रिटेन, महाद्वीपीय यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका में नए औद्योगिक तरीकों में बदलाव लगभग 1760 और 1820 और 1840 के बीच हुआ, जिसे औद्योगिक क्रांति के रूप में जाना जाता है। कुछ बदलाव हुए, कुछ नियम कानून, कुछ औद्योगिक तरीकों में, बिजनेस के तरीकों में बदलाव किए गए हैं, जो कि इन इन सनों में किए गए हैं और इसी को हम औद्योगिक क्रांति के रूप में जानते हैं। बाकी इसके बारे में और भी डिटेल में अगर आपको जानना है तो आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, डियर स्टूडेंट डॉट इन पे सर्च कर सकते हैं या फिर गूगल पे जाके कहीं सर्च मार सकते हैं। लेकिन कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति और फ्रांस की क्रांति दोनों फंसते हैं हमेशा, इस बार भी पूरी उम्मीद है फंसेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि औद्योगिक क्रांति का अर्थ क्या है, इसके बारे में बताइए। तो औद्योगिक क्रांति का अर्थ, औद्योगिक क्रांति का साधारण अर्थ है हाथों द्वारा बनाई गई वस्तुओं के स्थान पर आधुनिक मशीनों के द्वारा व्यापक स्तर पर निर्माण की प्रक्रिया और औद्योगिक क्रांति कहा जाता है। ठीक है, यानी कि आप सभी को मालूम है कि पहले हर चीज़ हाथ से किया जाते थे। ठीक है, हाथ से बस जो भी चीज़ें वो बनाई जाती थी, मैनुअली होता था। लेकिन अब हर चीज़ के लिए आधुनिक समय में आधुनिक मशीनें आ गई। हालांकि इस समय ये भी ए, आ गया है नॉर्मल छोटे-छोटे शहरों में भी कि रोबोट खाना देने लगा रेस्टोरेंट में या फिर किसी होटल में। ठीक है, रेस्टोरेंट में, ढाबा पे, ठीक है, मतलब कि रोबोट के माध्यम से, वो रोबोट को जो इंस्ट्रक्शन दोगे, जो भी मंगाना होगा वो आप लोग वहाँ पर ऑर्डर कर दीजिए और वो आपका खाना रोबोट लेकर आएगा। ठीक है, तो इस तरह की आधुनिक मशीनें हो गई, ना सिर्फ और ना सिर्फ इस क्षेत्र में, हर क्षेत्र में। ठीक है, मोबाइल आ गया, देखिए क्या है, हर चीज़ मतलब कि कुछ भी, मैं लोग पैदल चलते थे, अब देखिए लोग कहाँ पे कहाँ पहुँच गए, cycle, bike, four wheeler, train, हवाई जहाज़, आप देखिए खुद ही आप लोग समझ गए होंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, औद्योगिक क्रांति क्यों शुरू हुई, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और रामबाण क्वेश्चन है। इसका उत्तर लिखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में यानी कि जो बिजनेस था उसमें सफलता ने ब्रिटेन की उच्च वेतन, सस्ती ऊर्जा अर्थव्यवस्था का निर्माण किया और यह औद्योगिक क्रांति के लिए स्प्रिंग बोर्ड था। उच्च मजदूरी और सस्ती ऊर्जा ने प्रौद्योगिकी की मांग पैदा की, जिसने श्रम के लिए पूंजी और ऊर्जा का स्थान ले लिया। ये प्रोत्साहन कई उद्योगों में संचालित हुआ और यहीं पर औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई। तो इसी प्रकार थोड़ा बेसिक परिचय लिख देंगे, बाकी डिटेल में गूगल पे सर्च कर सकते हैं। कुल मिला के मेरा कहने का उद्देश्य ये है कि रामबाण क्वेश्चन है, फंसता हमेशा है, इस बार भी फंसेगा। फ्रांस की क्रांति और औद्योगिक क्रांति जितना हो सके इन दोनों के बारे में पढ़ लेंगे तो आपके कम से कम 10 से 12 नंबर पक्के हो जाएंगे। ठीक है, ओके। तो अगर आपको ये क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप ये प्राप्त कर सकते हैं। और इसी तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न और रामबाण क्वेश्चन के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताते हैं जो पिछले वर्षों में लगातार आए हैं और इस बार भी आने की संभावना है। आप लोग खुद ही देख लीजिए, जो मैं आपको बताता हूँ नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन मेरे द्वारा ही बताए जाते हैं लगभग। ठीक है, आप सभी को मालूम ही है। बाकी जितना भी हो सकेगा हम आप लोगों के लिए करेंगे, पूरा सपोर्ट करेंगे, क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ देंगे, महासंग्राम पीडीएफ देंगे, सब कराएंगे। ठीक है, बस चैनल से जुड़े रहिएगा। इसके अलावा कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें। मिलते हैं कोई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।